नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस Podcast में बात करेंगे कि वीटो नहीं मिला तो UN 2.0 बना लेगा भारत। मोदी के गो टू मैन ने परमानेंट सीट को लेकर बना लिया फुल प्रूफ प्लान, दुनिया हैरान। तो आइए सुनते हैं आज के इस Podcast को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें ताकि आप रोज़ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण Podcast सुन सकें। तुर्की, नेपाल जैसे देशों में आए भूकंप पीड़ितों की मदद का मामला रहा हो या फिर कोरोना की वैक्सीन दुनिया में कई देशों को देने की बात रही हो या फिर Zero Hunger का मुद्दा रहा हो, भारत ने जिस तरह से हर परिस्थिति में आगे रहने का साहस दिखाया है उसका UN भी कायल हो चुका है। इसी सिलसिले में बड़ी खबर ये है कि संयुक्त राष्ट्र में भारत का स्थायी मिशन न्यूयॉर्क स्थित अपने मुख्यालय में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल टू के अनुरूप Zero Hunger का लक्ष्य हासिल करने की दिशा में भारत के महत्वपूर्ण योगदान पर एक इवेंट किया जाएगा। इसमें पीएम मोदी द्वारा साझा किया गया एक संदेश पढ़ा जाएगा। रूस यूक्रेन युद्ध से लेकर इजराइल हमास युद्ध तक भारत पीड़ितों को मानवीय सहायता पहुंचाता रहा है। कई बार आपने ये सुना होगा कि पिछले कई सालों से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की स्थायी सीट को लेकर भारत अपनी दावेदारी जताता आया है। आपने ये भी जानते होंगे कि UNSC के पांच स्थायी सदस्य रूस, चीन, फ्रांस, अमेरिका और ब्रिटेन में से चार देश हमेशा भारत को स्थायी सदस्यता देने के लिए राजी हो जाते हैं, लेकिन चीन हर बार ये सीट नहीं मिलने देता है। वैसे पूरा सच ये भी है कि भारत का पुराना दोस्त रूस और मोदी के मित्र मैक्रों के देश फ्रांस ही हैं, जो भारत की दावेदारी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर मजबूती से खड़ा रहता है। लेकिन ब्रिटेन और अमेरिका की बैकडोर कोशिश उतनी मजबूत नहीं होती है। लेकिन सात दशक पहले बने इस संगठन अब नई चुनौतियों के बीच नए रिफॉर्म को लेकर भी चर्चा होती रहती है। विदेश मंत्री एस जयशंकर के बयान के बाद वीटो पावर को लेकर बहुत बहस छिड़ी हुई है। कई देशों ने तो ये तक कह दिया है कि भारत को वीटो पावर मिलना चाहिए। एस जयशंकर ने क्या कहा? गुजरात के सूरत में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि भारत को इस बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की स्थायी सीट मिलेगी, लेकिन हमें कड़ी मेहनत करनी होगी। स्पष्ट रूप से उन्होंने इस मामले में दृढ़ संकल्प व्यक्त किया है और ये स्वीकार करने के लिए पर्याप्त व्यावहारिक थे कि और अधिक करने की आवश्यकता है। संभवतः इसका मतलब ये है कि भारत को पी-5 पर और भी अधिक काम करने की जरूरत है, जैसा कि वे अभी हैं, और महासभा के साथ काम करना है, अगर बात उस तक पहुंच गई है। मंत्री जयशंकर के पश्चिम को चिढ़ाने के आक्रामक तरीके यूक्रेन युद्ध शुरू होने के बाद के महीनों और वर्षों में अधिक बार दिखाई दे रहे हैं। जिस सूक्ष्म और सौम्य राजनयिक के रूप में वह जाने जाते थे, वह वैश्विक मंच पर नए भारत की आवाज बनकर उभरे हैं, जहां भारत की सुप्रसिद्ध शांतिवादी आवाज, जिसे कई बार दूसरों द्वारा कमजोरी समझ लिया जाता है, एक वैश्विक नेता के रूप में विकसित हुई है। वीटो पावर क्या है? वीटो एक लैटिन भाषा का शब्द है जिसका मतलब है कि मैं अनुमति नहीं देता या किसी काम के लिए निषेध करना। यदि किसी देश के पास वीटो है तो वे किसी भी प्रस्ताव के विरोध में अपनी सहमति न रखते हुए वोट कर सकता है। ये एक हिसाब से उस देश का पावर होता है जिसका इस्तेमाल करने वो अपना विरोध वोट डालकर प्रकट कर सकता है। जैसा कि आप जानते हैं कि सुरक्षा परिषद के कुल सदस्य देशों की संख्या पंद्रह है, जिसमें से पाँच देश इसके स्थायी और बाकी दस अस्थायी सदस्य हैं, जिनका कार्यकाल दो साल का रहता है। किसी देश को वीटो पावर मिलना कितना जरूरी? किसी देश को वीटो पावर मिलना या ना मिलना ये दो प्रकार से तय होता है। वीटो पावर देने या नहीं देने का फैसला सदस्य देश करते हैं। UNSC में पंद्रह देश हैं और वीटो पावर को लेकर कितने देश ने उसके पक्ष में वोट किया है ये इस पर निर्भर करता है। वोट पावर के लिए नौ मेंबर्स की अनुमति चाहिए होती है, जिसके लिए वोटिंग हो रही है और उसके लिए दस वोट चाहिए होते हैं। पांच परमानेंट मेंबर के वोट चाहिए होते हैं। किसी देश को वीटो पावर के लिए दो तिहाई देशों के सकारात्मक वोट के साथ उस देश के पास अधिक संपदा होनी चाहिए ताकि वो कई देशों को सुरक्षा में अपनी सहभागिता दे सके। पी फाइव ने सुरक्षा परिषद पर कर लिया कब्जा। सूरत में स्थानीय बुद्धिजीवियों के साथ अपनी बातचीत के दौरान विदेश मंत्री ने यह भी संकेत दिया है कि कैसे पी फाइव ने सुरक्षा परिषद पर कब्जा कर लिया है, जिसे दुनिया भर में सुपर गवर्नमेंट के रूप में देखा और स्वीकार किया जाता है। जैसा कि उन्होंने बताया कि पी फाइव सदस्यों ने खुद को चुना और खुद को संरक्षक के रूप में नियुक्त किया। हालांकि दुनिया के अभिभावक देवदूत नहीं है, ऐसा इसलिए क्योंकि वे कई अलग अलग तरीकों से कई मामलों में विभाजित नजर आए हैं, चाहे वो क्षेत्रीय और वैश्विक राजनीति में उनके रुख और प्राथमिकताओं ने पहले UNSC और उनके प्रतिस्पर्धी प्रचार अभियान, वित्त पोषण और सदस्य राष्ट्रों को हथियारबंद करने के कारण बड़े यूएनजीए को विभाजित किया था। शीत युद्ध के दौर में विभाजन रेखाएं स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही थी। अमेरिका कर रहा भारत के साथ खेल। दशकों से भारत, जापान, जर्मनी और ब्राजील UNSC में स्थायी सदस्यता के लिए अपने अपने मामले पेश करने के साथ नजर आए हैं। यहाँ भी क्षेत्रीय प्रतिनिधित्व में विकृति है, क्योंकि लैटिन अमेरिका से कम से कम एक, पश्चिम एशिया से एक और अफ्रीका से कम से कम दो को क्रम में रखा जाएगा। क्या वर्तमान सामूहिक वैश्विक आवाज का विस्तार करके इतना ही कर सकता है संयुक्त से, जैसा कि मंत्री जयशंकर ने उल्लेख किया है। मिस्र ने संयुक्त राष्ट्र में प्रस्तावों का एक नया सेट पेश करने के लिए जापान और जर्मनी के साथ सहयोग किया है। क्या मिस्र अरब इस्लामी राष्ट्रों, अफ्रीका या दोनों का प्रतिनिधित्व करता है? जब भी भारत और बाकी देशों ने संयुक्त राष्ट्र के अंदर और बाहर सुधार का झंडा लहराया है, तीनों पश्चिम सदस्य अर्थात अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस ने प्रस्तावित चर्चा के सुधारों में परिवर्तित करके पहल को विफल करने की कोशिश की है। निसंदेह यह उससे भी बदतर है जो अमेरिका ने अधिक स्थायी सदस्यों को शामिल करने के लिए UNSC का विस्तार करने का प्रस्ताव रखा था, लेकिन वीटो के अधिकार के बिना। यही वह शरारत है जो अमेरिका कर रहा है। यदि आप वीटो के बिना स्थायी सदस्यता की स्थिति के बारे में बात करते हैं तो दूसरा पक्ष विभाजित हो जाएगा, उनकी सामूहिक मांग कम हो जाएगी और गायब हो जाएगी, जैसा कि पिछले एक या दो दशक में लगभग आधा दर्जन बार हुआ है। इसलिए ऐसा लगता है कि सुधारों और विस्तारित सदस्यता के लिए UNSC की रास्ता अपनाने कोई स्वागत योग्य रास्ता नहीं है। जीए सदस्यों को तब पता चल जाएगा कि अतिरिक्त सदस्यों में बहुत से, यदि सभी नहीं तो ग्लोबल साउथ से संबंधित हैं और या उसका प्रतिनिधित्व करते हैं। आज के लिए इतना ही। अगले Podcast में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।